अज मैं आपके साथ शेयर करूगी बिल्कुल सौफ्ट एक देम मुह में घुल जाने वाली क्रीमी चिकेन मलाई कटले जो कि बहुत ही जादा टेस्टी बनके तयार होता है और इसे बनाना बहुत ही इजी है अप एक बर बनाएगे ना तो डेफिनिटली अब इसे बार बर बन बनाना चाहेंगे तो चलिए बनाना शुरू करते हैं तो मैंने यहां पर सबसे पहले ना प्रेशर कूकर ले लिया है और से फ्लेम पर डानने के बाद इसमें मैं आट करूंगी 200 ग्राम चिकेन जो की बॉनलेस है और इसे पका लेना है तो यहां पर मैं ट्रांसफर करूंग और पानी अट करने के बाद यहां पर मैं भूल गई थी काली मिर्चो का पाउडर तो वह भी आट कर लेंगे 1.5 टेबल स्पून और उसके बाद मैं यहां पर लेड को लगा लूंगी और उसके बाद एक प्रेशर आने तक अधा फ्लेम पर इसे गला लेना है उसके बाद आ आट से 10 मिन तक इसे कुक कर लेंगे आप इसे किसी भी नॉर्मल तान में गला सकते हैं यह थोड़ा सर टाइम कंजूमिंग है 20-25 मिन तक आप इसे लो फ्लेम पे कुक कर ले तो यह गल जाएगा और प्रोसेस सेम रहेगा अब जो भी पानी है चिकेन में बच कर लेंगे उस अगर आपके पास कॉन फ्लॉर नहीं तो आप मैं दे के साथ भी घुल तेयार कर सकते हैं तो इसे अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे और इसे लॉम्स फ्री खोल बना लेंगे अब यहां पे हमारा घुल तयार है और फिर मैं यहां पर ले रहे हुए पान उसे मैंने हीट कर ल तो जैसे यहां पर आड़ करूंगे फ्रेस मलाई मतलब मैंने दूद किया पर मलाई लिए अगर आप चाहो तो ख्रीम भी ले सकते हैं तो फ्रेश होना चाहिए इस बात का ख्याल रखेंगा तो मैंने यहां पर टू टेबल स्पून अफ्रेस क्रीम जाला है और इसे मिक्स करत कर चाहिए उन aja पर टालूँगी शीज़ में एड़ कर लूंगे और जैसे आप कर एंगे न आपकि सम्हाइछ क्रिंगे नहीं यह लूदE कम कर सकते हैं अब है तो आप इसका ख्याल रखेंगें और चलाते रखेंगे यहां पर देख रहना हो गया है तो मैं यहां प कशन न कि यहां पर चीज ले रही हूं इसकी टेस्ट को और भी जादा इन्हांस करने के लिए तो मैंने पर स्लाइस चीज लिए अमूल की आपके पास क्यूब बें तो भी आड़ कर सकते हैं तो अगर आपके पास चीज नहीं है ना तो आप स्किप कर देंगे इसके बगार भी बहु है नेक्स्ट पॉसेस के तरफ कि कि हमें कमें इन कटटेक्स काडविट एसके नहीं नॉन्डे का घोर्व बना लीए तो मैंने हमें पर दो औरarti लिया है नॉर्मली आप इसे पोर्त करेंगे और लमस क्छुल बना लेंगे गार रियुक्त एक आपे ऐसके ना, पर चक्रीमन सबसे पहले जिसे मैंने इस तरीके से स्रेट कर लिया है अगर आप चाहो तो और भी जादा इसे स्रेट कर जाकतो है मैंने थोरा मोटा मोटा ही रखा है तो मैं यहाँ पर चिकेन आड़ कर रही हूँ और इसी के साथ मैं यहाँ पर आड़ करूँगी वही मेक्षर जो मैंने कॉंट्रोर वाला बनाया था यह ठंडा हो गया था और इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी ही रखनी है यह पतला नहीं रहना चाहिए वरना कटलेट्स बनाने में मुश्किल हो जाएगी तो मैं यहां पर ब्रेट क्रम्स ले रहे हूं मैंने लगबग दो ब्रेट को उभ्रेट क्रम्स को ग्राइंड कर ले था और यूझे Selvño यूँज इसी के साथ मैंने कुछ यहां पर दो यहां पर लिखने पत्टे और थोड़ी सी century है अब इससे हरिमें dead कर लेंगे सारे मेकंश को एक साथ बाइंड कर लेना है तो यह द्साइंब चुपकेंगी तो आप इसमें थोड़ा वाइल डाल सकते हैं एक तरीके सहरी मेक तरीक हैं को तयारे लेंगे और इस पोइंट पर आप थोड़ा ऐसे टेस्ट, stora दकए हनुआ तो नमक कम हगा है, तो अब अ से आन्टोंस अभर के रांटन्रोंन में लह गभग हमारे 78 इसने तरह किसको भांट के लिए त्पृहार में अब चलते हैं सबना है ऍरफ कि रखा फ्रबृहर भश्षन के झिलिए कि जाद ही भांट में यहां पर भांटे कि घोल livelihood इसके बाद मैं यहां पे ब्रेट क्रम्स में डाल के इसे चारो तरफ से बहुत इच्छे से इसकी कोटिंग कर लूँगी और आप पुरी तरीके से इसे कोट करने के बाद आप फ्रिज में भी स्टोर कर सकते हैं तो इस तरीके से मैं सारी की सारी कटलेट्स को कोट कर लूँग यह स्टूर कर सकते हैं लाक करने के सब्सक्ape 5000 की थान a ओजाय करने की ता हूच चलते हैं था प्याइन पैन में आरेड़ी गरम ना तो रावार आऊटर लेएर की कोटिंग कोनाँ यहां लाप मुझे भाता पहलते डालती हूं झालग कोनाई घंड हिए डेनी हाई बहुतीट ईय्ट को ours सकता है जब इसकी इसमेट को आपठेंज करते रहें चेंज करते रहें ीक Shawn करते रहें तो इसके उसाइट को टर्म कर दीज़ागा और दूसरे साइट को भी golden कर लेना है और ऐसी तरीके से जो हमारा चिकेन मलाई कटलेट है वह एक्दम ready हो जाएगा दोनों साइट्स को अच्छे से कुक कर लेना है क्यों कि सरी हमें outer side ही कुक करना है तो यहां पर देख सकते हैं कि जो मारा चिकेन मलाई कटलेट है वो कितना परफेक्टली बहार आउटर साइड का गोल्डेन हुआ है और बहुत अच्छा लग रहा है तो आप सरूर से इसे ट्राइग कीजेगा अब इसे सर्फ कर लेते हैं किसी भी फेवरेट प्लेट पे किसी भी फेवरेट सॉसस के साथ ज बाहर से कितना क्रिस्पी करणशी बनाए और अंदर से कितना जूसी कितना क्रीमी कितना जीजी तेहर हुआ है तो यह लिजे हमारा जो चिकेन मलाई कटलेट एट तयार है और इसे अप सर्फ कीजे गरमा घरम खाईए और आपको यह रसी अच्छी लगी ना तो मेरे चानल आप आप से लिए बाबाई बनाना चाहेंगे यह तना साधा टेस्टी बना था और मेरी अपसे हमबल रिक्वेस्ट है कि वन टाइम मेरे चानल टेस्टी मिल को जरूर सब्सक्राइब करें मैं ऐसी आती रहूंगी ऐसी इंट्रेस्टिंग रेसिपी लेकर और अपना खयाल जब तक के लिए बाबाई टेक किर अला आफेस्ट वाल अफेस्ट वाल फ्यू